नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे खास प्रोग्राम खबरों से खबरदार में। देखिए, बिहार में अब विधानसभा चुनाव की तैयारी शुरू हो गई है। एक तरफ जहां तेजस्वी यादव के यात्रा की तैयारी राष्ट्रीय जनता दल कर रही है, तो वहीं दूसरी तरफ जनता दल यूनाइटेड भी अब अपने पदाधिकारियों को जिम्मेदारी देकर अभी से चुनाव की तैयारी में जुट गई है। बीते दिनों जहां राष्ट्रीय पदाधिकारियों को नई जिम्मेदारी नीतीश कुमार ने दी, तो वहीं आज प्रदेश कार्यकारिणी में बड़ा बदलाव देखने को मिला है। पुरानी कार्यकारिणी को भंग करके कुछ देर बाद ही नई कार्यकारिणी की लिस्ट जनता दल यूनाइटेड ने जारी कर दी है और अब इनके ऊपर बड़ी जिम्मेदारी विधानसभा चुनाव 2025 की आ गई है। कैसी कार्यकारिणी बनी है, क्या कुछ उससे होगा, इस पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे। लेकिन वहीं दूसरी तरफ चिराग पासवान इन दिनों फिर से सुर्खियों में हैं और जिस तरीके से कई राज्यों में विधानसभा के चुनाव हैं, ऐसे में चिराग पासवान भी कमर कस रहे हैं। और चिराग पासवान ने अपने राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक कल रविवार को झारखंड की राजधानी रांची में बुलाई है। तमाम पार्टी पदाधिकारी, सांसदों को वहां पर तैनात रहने को यानी उपस्थित रहने को कह दिया गया है। अब चिराग पासवान की रांची की बैठक से क्या निकलकर सामने आएगा, क्या झारखंड में चुनाव लड़ने की तैयारी में वो जुट गए हैं, इस पर भी हम विस्तार से चर्चा करेंगे। लेकिन साथ ही बिहार में चार सीटों पर उपचुनाव होने हैं और उन चार सीटों पर जहां पुरानी पार्टियां अपनी ताकत लगा रही हैं, तो वहीं दूसरी तरफ उनके सामने अब प्रशांत किशोर चुनौती बनकर खड़े हो रहे हैं, क्योंकि प्रशांत किशोर ने इमामगंज और बेलागंज में अपना कैंडिडेट उतारने की बात कह दी है और प्रत्याशी कौन होगा, जिस तरीके से चुनाव की बात उन्होंने कही है, आप सुनकर अचंभित हो जाएंगे, शायद कभी ऐसा देखने को भी ना मिला हो। तो हम इस पर भी बात करेंगे। लेकिन बिहार के पूर्व डीजीपी एसके सिंघल को लेकर ईओयू के तरफ से क्या अपडेट आया है, बिहार सिपाही भर्ती परीक्षा में पेपर लीक को लेकर हम उस पर भी बात करेंगे। विस्तार से चर्चा के लिए वरिष्ठ पत्रकार रवि रंजन जी हैं और वरिष्ठ पत्रकार प्रवीण बागी जी हैं। तो सबसे पहले जनता दल यूनाइटेड की नई प्रदेश कार्यकारिणी को कैसे देख रहे हैं?
नई प्रदेश कार्यकारिणी में कोई बहुत बड़ा बदलाव नहीं हुआ है। प्रदेश अध्यक्ष वही हैं उमेश कुशवाहा जो पहले थे, और पिछले साल कमेटी रिसफल की गई थी, फिर इस साल की गई है।
हम्म।
तो चुनाव विधानसभा का आने वाला है, इसलिए हर पार्टियां अपनी तैयारी कर रही हैं। उसी में JDU ने भी तैयारी की है, तो वो संतुलित संतुलन कायम करने की कोशिश की गई है नई कार्य समिति बना के। और सबसे बड़ी बात यह है कि पिछले साल बनी थी एक सलाहकार मंडल जिसमें लगभग ढाई सौ लोग थे, तो उसमें वो ऐसे लोग थे जिनको प्रदेश कार्य समिति में जगह नहीं मिल पाई थी, मगर अपने अपने इलाके के प्रभावशाली लोग थे, असरदार लोग थे, नेता थे, तो उनको उसमें जगह दी गई थी ताकि वो पार्टी को सलाह दे सकें कि कैसे संगठन को मजबूत किया जा सके, कैसे नए लोगों को जोड़ा जा सके।
हम्म। हम्म। हम्म।
मगर एक साल से ज़्यादा हो गए और उस सलाहकार मंडल की एक भी बैठक नहीं हुई और सलाह देना तो दूर, बैठक होती तब सलाह मशवरा कुछ होता, तो बैठक ही नहीं हुई, उस कमेटी को समाप्त कर दिया गया इस बार।
हम्म। अच्छा।
तो और पहले थी लगभग प्रदेश कार्य समिति जो इनकी थी वो लगभग डेढ़ सौ लोगों की थी, इस बार उसको घटा के एक सौ पंद्रह कर दिया है। तो ये एक नई चीज़ है। और दूसरे की उसके एक दिन पहले राष्ट्रीय स्तर पर कई पदाधिकारियों को इधर से उधर दिया गया, कई नेताओं को नई जिम्मेवारी दी गई, विभिन्न प्रदेशों में संगठन खड़ा करने का दायित्व तो सौंपा गया।
हम्म। नई जिम्मेदारियां दी गई। हम्म हम्म।
तो ये JDU की JDU की क्या कहें, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की ये एक पुरानी चाहत रही है कि राष्ट्रीय स्तर पर भी हम कई प्रदेशों में अपना काम खड़ा कर पाएँ और एक मजबूत पार्टी के रूप में उभर सकें।
हम्म। ये ललन सिंह तो पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी बनाने के लिए जीतोड़ मेहनत भी कर रहे थे।
मेहनत करते रहे, स्थापना काल से मेहनत करते रहे, मगर आप देख लीजिए कि जब जॉर्ज फर्नांडिस जैसी हस्ती उसको राष्ट्रीय पार्टी नहीं बना पाया, तो ये लोग तो लगातार प्रयास कर रहे हैं मगर राष्ट्रीय पार्टी बन नहीं पाती है।
हम्म। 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 हम्म।
यूपी में चुनाव लड़े कई बार, दिल्ली में पूरी ताकत लगा के लड़े, <laughs> चिराग से हार गए।
नागालैंड में तो चिराग से हार गए।
तो हालांकि नागालैंड और उधर एक आध सीटें आती रहती हैं, वो समाजवादी नेता कुछ हैं वहाँ तो वो जीत के आते रहते हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
तो तमाम प्रयासों के बावजूद पार्टी का राष्ट्रीय स्वरूप नहीं बन पाया अभी तक।
हम्म हम्म।
जो कुछ है वो सब कुछ बिहार में ही सीमित है और बिहार में ही सीमित है, वो सिर्फ नीतीश कुमार तक सीमित है।
हम्म हम्म।
तो न नेताओं का विस्तार हो पा रहा है और न पार्टी का विस्तार हो पा रहा है।
हम्म।
तो वो एक कहिए कि सिमट गई है पार्टी, एक व्यक्ति के इर्द गिर्द सिमट गई है, चल चल रही है पार्टी।
बिल्कुल। ये ये भी कहा जाता है कि जनता दल यूनाइटेड का मतलब है वन मैन शो, यानी सब कुछ नीतीश कुमार। तो जो प्रदेश कार्यकारिणी नई बनाई गई है इसमें उमेश कुशवाहा की कितनी चली होगी? और उमेश कुशवाहा को लेकर यह भी चर्चा है कि वो केवल और केवल एक मुखौटा है, उनके हाथ में कुछ है नहीं।
ये बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। और नीतीश कुमार के अलावा उस पार्टी में माने किसकी चलेगी, किसी की नहीं चल रही है।
हम्म।
आप देखेंगे कि एक घंटे के भीतर ये लिस्ट जारी हुई है, कमेटी भंग की गई और एक घंटे के भीतर दूसरी।
बिल्कुल। हम्म।
इसका माने कि पहले से पूरी तैयारी थी, कौन क्या, क्या करेगा और किस पद पर रहेगा, ये इसकी तैयारी पूरी तरह से।
मतलब पहले से तैयार थी। हम्म।
वशिष्ठ नारायण सिंह जब पार्टी के अध्यक्ष थे तो पार्टी से अनेक लोग जुट जुड़ रहे थे और उनका अपना एक व्यक्तिगत वो था, अपना व्यक्तित्व भी उनका था कि कार्यकर्ताओं के साथ अनेक लोग माने जोश के साथ पार्टी से जुड़ते थे।
हम्म।
लेकिन उमेश कुशवाहा में क्या है, उमेश कुशवाहा को तो पार्टी के कई कद्दावर नेता उनको अध्यक्ष भी मानने से माने भीतर भीतर तो ये है कि उनको इनकार करते हैं, उनके उनका इतना बड़ा कद भी नहीं है।
हम्म।
उनको तो एक जाति का प्रतिनिधित्व करने के लिए पद अध्यक्ष पद पर बनाया गया और चूंकि 25 में ये चुनाव होने वाला है और लालू प्रसाद यादव ने कुशवाहा पर अपना वो डाला है, तो कुशवाहा को हटाकर कोई रिस्क वो लेना नहीं चाह रहे थे।
हम्म।
एक तो पहले ही उपेंद्र कुशवाहा उनसे नाराज़ होके और पार्टी छोड़ चुके हैं, तो इसलिए उपेंद्र ये इनको उमेश कुशवाहा को अध्यक्ष पद पर रखा गया है। बाकी तो नीतीश कुमार जिनको जिनको चाहते होंगे उनको उनको वो टिक मार दिया कि इनको ही रखा जाएगा।
हम्म। हम्म।
बाकी सलाहकार समिति कौन क्या सलाह देगा, नीतीश को कौन सलाह देगा, वो क्या देगा वो।
हम्म।
और इसीलिए उन लोगों ने बैठक भी नहीं की कि सलाह देंगे भी तो उनकी सुनी जाएगी कि नहीं सुनी जाएगी। तो ये पार्टी वन मैन शो है। राष्ट्रीय पार्टी, आप ठीक ही कह रहे थे कि जॉर्ज फर्नांडिस जैसे लीडर जब नहीं कर पाए तो ये क्या कर पाएंगे। दूसरा है कि इस पार्टी में कोई पॉलिटिकल आदमी आना भी चाहता है कि नहीं, कोई बड़ा नाम पार्टी में नीतीश कुमार के अलावा आप देखेंगे कि कोई भी बड़ा नाम JDU में नहीं है जो कहा जाए कि नेशनल लीडर है।
हम्म।
एक केसी त्यागी हैं तो उनको भी कभी आगे किया जाता है, कभी उनका टांग खींचा जाता है, कभी पीछे कर लिया जाता है।
हम्म।
तो केसी त्यागी भी माने जो ऊपर से कूदने वाले नेता, कई लोग दिल्ली से शामिल हो जाते हैं, ऐसे अनेक नेता हैं सभी पार्टियों में हैं। तो केसी त्यागी, लेकिन वो एक समाजवादी नेता है, पुराने विचारवान व्यक्ति है और उनकी एक पकड़ है राजनीति में। उनके अलावा आप देखेंगे कि JDU में कोई भी बड़ा नेता नहीं है कि इसको राष्ट्रीय फलक पर ले जा सके। अब संजय झा को बनाया गया है, दिल्ली में उनको बैठाया गया है और वो कार्यकारी अध्यक्ष हैं।
हम्म।
तो कुछ बातें जो नई ऊर्जा के साथ संजय झा, हाँ, हाँ बीजेपी से बॉन्डिंग बनाए रखने के लिए उनको रखा गया है।
तो बीजेपी से बॉन्डिंग, हम्म।
अब तो ललन सिंह भी खुलकर माने बीजेपी और नरेंद्र मोदी की उसमें लगे हुए हैं।
हम्म।
तो ये दो दो नेता चाहते हैं कि बीजेपी के साथ इसकी बॉन्डिंग रहे। अब देखिए झारखंड में एक बड़ा काम हुआ है कि सरजू राय को नीतीश कुमार अपनी पार्टी से जोड़ पाए हैं।
हम्म।
सरजू राय झारखंड में इनके लिए बहुत बड़ा नाम है और सरजू राय कुछ कमाल कर सकते हैं, तो इनकी पार्टी झारखंड में खड़ी हो सकती है।
हम्म।
बाकी तो आप देखें कि उधर पूर्वोत्तर राज्य में एक बार इनके कुछ विधायक जीते थे और फिर भाग गए, वो, वो उनके साथ नहीं रहे।
भाग गए। हम्म।
तो अभी जो कमेटी बनी है और उमेश कुशवाहा को जो अध्यक्ष बनाया गया है, उमेश कुशवाहा को तो जाति का प्रतिनिधित्व करने के लिए बनाया गया है और कमेटी तो नीतीश कुमार ने जो चाहा उसको कर दिया, वो बन गई कमेटी।
हम्म।
दूसरा कौन है इसमें जो कहेगा कि
बिल्कुल, उमेश कुशवाहा के कार्य को कैसे देखते हैं? क्या सचमुच केवल मुखौटा है या कुछ तो पावर है, कुछ तो करेंगे पार्टी के लिए?
करने दिया जाएगा तब तो करेंगे।
हम्म।
अगर किसी को आप जिम्मेवारी दे रहे हैं तो उसको काम करने की छूट भी होनी चाहिए, मगर ये छूट उस पार्टी में नहीं है, या उस तरह की जो जो भी परिवारवादी पार्टियां, क्षेत्रीय पार्टियां हैं, वन मैन लीडरशिप जहां है, तो उन पार्टियों की यही स्थिति है कि सर्वे सर्वा एक ही नेता होता है और उसी का आदेश चलता है, उसी का नाम चलता है।
हम्म।
बाकी लोग सिर्फ उसके इशारे को समझने की कोशिश करते हैं और उसके हिसाब से काम करते हैं। तो उमेश कुशवाहा भी ठीक हैं, कार्यकर्ताओं के बीच अपना कुछ परिश्रम करते रहते हैं, लोगों से मिलना जुलना, कार्यालय में बैठना।
हम्म। नहीं, उस समय तो कहा जाता था कि उपेंद्र कुशवाहा के काट में ही उपे उमेश कुशवाहा को खड़ा किया गया था।
ये बिल्कुल सही बात है और दोनों एक ही इलाके के भी हैं, तो इसलिए लाया गया था, मगर फिर दोनों दोनों अलग अलग हो गए, वो तो छोड़ के चले गए उपेंद्र कुशवाहा, तो इसलिए।
हम्म। हम्म।
और अब ऐसी स्थिति है कि अभी इनको हटा भी नहीं सकते आप अध्यक्ष से, कोई बहुत प्रभावी या उल्लेखनीय कार्यकाल इनका नहीं रहा, कोई बड़ी उपलब्धि इनके नाम से नहीं है।
हम्म। हम्म।
उपलब्धि क्या, जो भी उपलब्धि होगी या घाटा होगा वो सब नीतीश कुमार के नाम से होगा। तो वो हैं, ठीक है, संगठनात्मक ढांचा है। अब संगठन का कितना महत्व है इसी से आप समझ लीजिए कि हमको तो याद नहीं है कि जब से JDU बनी है कभी राष्ट्रीय अधिवेशन या प्रदेश का अधिवेशन हुआ हो जिसमें जिलों से भी आम कार्यकर्ता आते हों, वैसा तो कभी नहीं सुना, ना ना राजद का कभी वैसा होता है, ना JDU का होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो सिर्फ कमेटी की बैठक कर लेते हैं, बहुत होता है तो प्रदेश कमेटी की बैठक हो गई, कभी राष्ट्रीय कमेटी की बैठक हो गई, कभी परिषद की बैठक कर लिए, बस ऐसे ही कुछ चुनिंदा नेताओं की बैठक, सौ दो सौ नेताओं की बैठक कर लेते हैं।
हम्म। नहीं तो ये जो नई प्रदेश कार्यकारिणी बनी है, जो लोग शामिल किए गए हैं, कितना प्रभाव विधानसभा चुनाव में छोड़ेंगे? क्या इन, इन लग रहा है कि वैसे चेहरों को शामिल किया गया है?
देखिए, ये पार्टियां जो हैं वो संगठन के आधार पर चुनाव नहीं जीतती हैं।
हम्म।
क्षेत्रीय पार्टियां एक नेता के इशारे पे चलती हैं और उसी के नाम से चलती हैं और उसी के नाम पर चुनाव भी लड़ती हैं और जनता भी उन्हीं को पहचानती है, उन्हीं के नाम पर वोट मिलते हैं।
हम्म। हम्म।
तो भाजपा की स्थिति भी आज वैसे ही हो गई है, नरेंद्र मोदी के नाम पर पार्टी चल रही है और नरेंद्र मोदी के नाम पर ही वोट मांगे जा रहे हैं। कांग्रेस की भी वही स्थिति हो गई है। तो ये जो राष्ट्रीय पार्टियां हैं वो भी क्षेत्रीय पार्टियों की तरह बिहेव कर रही हैं। कांग्रेस में राहुल गांधी के नाम पर मांगे जाते हैं वोट।
हम्म।
तो ये स्थिति हो गई है, ये बहुत अच्छी स्थिति नहीं कही जा सकती। हालांकि फिर भी भाजपा जो है सो संगठन पर जोर देती रही है, मगर उस संगठन का बहुत ज़्यादा लाभ उसको मिलता नहीं दिखा, क्योंकि इस चुनाव में तो संगठन का बहुत विस्तार हुआ, विश्व की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी बन गई, मगर चुनाव में सीटें घट गई।
हम्म। हम्म।
और जिन पार्टियों का संगठन पर कोई फोकस नहीं रहता है वो पार्टियां आगे आ जाती हैं।
बिल्कुल।
तो ये जनता के मूड पर निर्भर करता है। इसीलिए वन मैन लीडरशिप जनता को भी अच्छा लग रहा है, जनता उसी को प्रमोट कर रही है, पसंद कर रही है।
बिल्कुल। तो कई राज्यों में देखिए विधानसभा के चुनाव होने हैं, जिसमें झारखंड है, हरियाणा है, जम्मू कश्मीर है, और ऐसे में जिस तरीके से राष्ट्रीय पदाधिकारियों की सूची और नई जिम्मेदारी JDU में दी गई है, लगता है कि पार्टी के विस्तार के लिए काम जनता दल यूनाइटेड कर रही है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ एनडीए की एक और सहयोगी पार्टी है चिराग पासवान की लोजपा रामविलास, क्या वो भी लग रहा है कि झारखंड में चुनाव लड़ने की तैयारी में है? क्योंकि इसके पहले नागालैंड, मध्य प्रदेश, राजस्थान के विधानसभा चुनाव में हमने देखा कि उन्होंने अपने कैंडिडेट उतारे थे, और कल जो राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक है वो झारखंड की राजधानी रांची में हो रही है, तो इसको क्या माना जाए?
देखिए, लोकतंत्र के महापर्व के तौर पर चुनावों को देखा जाता है।
हम्म।
तो झारखंड में तो अब दो तीन महीना ही रह गया चुनाव, और फिर तुरंत बाद बिहार में चुनाव। तो चुनाव के समय पॉलिटिकल पार्टियाँ पार्टियों की गतिविधि नहीं बढ़े तो माना जाएगा कि वो पार्टी है ही नहीं।
हम्म।
तो ये चुनाव का मौसम है और ये ये उत्सव है, और इस उत्सव में हर पार्टी नया नया कपड़ा पहन के, माने नील डाला हुआ कुर्ता पैजामा इत्यादि सब पहन के लोग बड़े बड़े नेता घूमेंगे, लंबा लंबा कुर्ता पहन के, ये सब है। लेकिन चिराग पासवान उत्साह से लवरेज है। पिछले चुनाव में, लोकसभा चुनाव में बिहार में जिस तरह से उनका वो रहा, परफॉर्मेंस रहा, उससे वो उत्साह से भरे हुए हैं।
हम्म। हम्म।
उन्होंने जो जो चाहा वो सब हुआ। माने उन्होंने अपने चाचा को परास्त किया, फिर अपने लिए जितनी सीटें चाहिए थी वो मिली, फिर वो वो सभी सीटों पर जीत गए, केंद्र में मंत्री बने, नरेंद्र मोदी का माने अत्यधिक प्यार जो है उनको मिला और उसका प्रदर्शन भी किया नरेंद्र मोदी ने भी।
हम्म। हम्म। हनुमान तो है ही। हम्म।
तो उनका उपयोग पार्टी भी करना चाहती है, माने एनडीए करना चाहती है।
हम्म।
झारखंड में चूँकि अभी तुरंत चुनाव होने जा रहा है और वहाँ पर शिवराज सिंह चौहान और विश्व शर्मा वहाँ के असम के मुख्यमंत्री, ये दो दिग्गज वहाँ पर लगे हुए हैं।
हम्म। हम्म।
तो वहाँ पर जो असल में मूलवासी और आदिवासियों के के बीच की जो लड़ाई है, उसमें चिराग पासवान जो जो लोग वहाँ के मूलवासी कहे जाते हैं, उसमें चिराग पासवान की जाति समुदाय के लोग भी बड़ी संख्या में हैं। और निश्चित रूप से चिराग पासवान वहाँ अगर कोशिश करेंगे तो उनकी पार्टी को भी बल मिलेगा, उनका पार्टी का विस्तार होगा और वो एनडीए के लिए समर्थन जुटा पाएंगे।
हम्म।
तो उनकी जो रांची में होने जा रही है बैठक, ये महत्वपूर्ण बैठक मानी जा सकती है।
हम्म।
वो अपने एक स्टेप आगे बढ़े, माने कई स्टेप तो वो आगे बढ़ चुके हैं, तो झारखंड में भी अगर उनका संगठन बन जाता है और शायद एनडीए के लिए वो कुछ कर पाते हैं तो उनकी और प्रतिष्ठा बढ़ेगी।
हम्म। इसके पहले नागालैंड में चुनाव हुआ था विधानसभा का, तो दो सीटें उन्हें उनकी पार्टी को हासिल हुए और 9% वोट मिले थे। जनता दल यूनाइटेड उनसे बहुत पीछे रह गई थी वोट प्रतिशत में। अब झारखंड में जिस तरीके से वो कैंपेनिंग में उतर गए हैं, राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक बुला रहे हैं, तमाम राज्यों के प्रदेश अध्यक्ष को बुला रहे हैं, सांसदों को, पूर्व विधायकों को बुलाया जा रहा है। माना जाए कि एक बड़ी तैयारी वो भी कर रहे हैं, लेकिन क्या ये तैयारी एनडीए के लिए है या फिर एनडीए पर प्रेशर देने के लिए है?
नहीं, प्रेशर जब संगठन मजबूत होगा तो दबाव तो बढ़ेगा ही सहयोगी दलों पर।
हम्म।
तो चिराग पासवान अभी केंद्र में मंत्री हैं, तो इसका फ़ायदा वो अपनी पार्टी को भी देने की कोशिश में है और वो चाह रहे हैं कि पार्टी का विस्तार हो, सिर्फ बिहार की क्षेत्रीय पार्टी बन के न रहे लोजपा, दूसरे प्रदेशों में भी उसका हो।
हम्म।
और बिहार के बगल में झारखंड है, बिहार का अंग रहा है कभी, तो स्वाभाविक है कि उनकी इच्छा होगी कि वहाँ भी हो, JDU का भी काम वहाँ है तो लोजपा का भी कुछ काम हो वहाँ।
हम्म हम्म। हम्म।
तो मगर ये भाजपा के लिए मुश्किल हो जाएगा इससे।
हम्म।
अगर वहाँ JDU भी मजबूत हो जाती है, लोजपा भी मजबूत हो जाती है, उसका भी संगठन खड़ा हो जाता है, तो फिर वो टिकट चाहेंगे, चाहेंगे कि सीट शेयरिंग हो उनके साथ हो, तो फिर भाजपा की सीटें कम होंगी, उनको सीट देनी पड़ेगी, नहीं दीजिएगा तो फिर वो, हालांकि वहाँ कोई गठबंधन नहीं है, दूसरे प्रदेशों में नहीं है, ये एनडीए का जो भी गठबंधन है भाजपा का, तो सिर्फ बिहार के लिए है।
हम्म। चाहेंगे बिल्कुल। हम्म। कम होंगी। हम्म। अभी तक तो नहीं है। बिहार में। हम्म।
इसलिए आप देखिए कि दूसरे प्रदेश में ये आमने सामने लड़ाई लड़ते हुए भी दिख जाते हैं।
हम्म हम्म।
तो मगर वहाँ कोशिश यही है कि हम लोग थोड़ी स्थिति अपनी मजबूत कर लें और तब फिर भाजपा से कुछ सीटें मांगें।
हम्म बिल्कुल।
और उसी क्रम में JDU ने सरयू राय को अपने साथ जोड़ा है। तो ये अभी इसी कोशिश में सब लगे हुए हैं, चिराग भी उसी कोशिश में है।
बिल्कुल, तो चिराग पासवान की अब ये कोशिश कितना काम कर पाएगी, कितना प्रभाव छोड़ पाएगी, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन बिहार की राजनीति में प्रशांत किशोर भी इन दिनों काफ़ी ज़्यादा छाए हुए हैं। अपने दो साल की पद यात्रा वो अब तक कर रहे हैं और बिहार में जिन चार सीटों पर उपचुनाव होने हैं उसमें से दो सीट इमामगंज और बेलागंज में अपने कैंडिडेट उतारने का ऐलान उनके तरफ से किया गया है। इमामगंज में जिस तरीके से जाकर उन्होंने वहां पर कैंडिडेट की घोषणा करने की बात कही, वो बड़ा चौंकाने वाला था। उन्होंने कहा कि पांच नाम हम देंगे और उसमें जनता तय करे कि उन पांच में से किसे प्रशांत किशोर के तरफ से या उनके संगठन के तरफ से कैंडिडेट बनाया जाए। तो ये प्रशांत किशोर अगर उपचुनाव में उतरे तो एक तो उनके लिए भी टफ रहेगा, क्या कुछ अब तक उन्होंने हासिल किया, वहीं दूसरी पार्टियों के लिए वो कितनी बड़ी चुनौती बन पाएंगे।
देखिए, अगर इस चुनाव में प्रशांत किशोर अपने प्रत्याशियों को उतार पाते हैं तो ये तो उपचुनाव सेमीफाइनल की तरह देखा ही जा रहा है, लेकिन ये लिटमस टेस्ट भी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो प्रशांत किशोर की ये लिटमस टेस्ट होगा कि अगर जो जिस ताम झाम से वो कह रहे हैं दो अक्टूबर को पार्टी की घोषणा भी करने वाले हैं, तो प्रशांत किशोर जिन प्रत्याशियों को उतारेंगे, एक तो छपरा सारण के इलाके में एमएलसी के चुनाव में उन्होंने कमाल दिखाया था और पहले ही चरण में जब पार्टी अभी उनकी बन ही रही थी तभी एक प्रत्याशी को जीता ले गए, तो एक बड़ा संदेश उन्होंने पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए दे दिया।
हम्म हम्म। हम्म। दिखाया बिल्कुल। हम्म।
और यही बेचैनी राष्ट्रीय जनता दल में दिख रही है कि अपने लोगों को मना कर रहे हैं उसमें नहीं जाने के लिए। ये दूसरी पार्टियों में भी है, भारतीय जनता पार्टी में और JDU में भी है।
हम्म। बिल्कुल।
प्रशांत किशोर जब आ जाएंगे मजबूती से तो इन सभी पार्टियों के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी निश्चित रूप से।
हम्म।
तो अभी तो उन्होंने इमामगंज में ये घोषणा की है, बेलागंज और इमामगंज ये उम्मीद कर, कर सकते हैं कि इन दो सीटों पर वो लड़ें, लेकिन वहाँ तरारी में और वो ये रामगढ़ में, बक्सर के पास, बक्सर के संसदीय क्षेत्र के में ही रामगढ़ है, उस इलाके में भी चूँकि ये बक्सर के रहने वाले हैं और बक्सर में इनकी ज़मीन है पहले से मजबूत है, तो रामगढ़ के सीट पर भी इनकी स्थिति बन सकती है।
रामगढ़। हम्म। हम्म।
तो तीन सीटें जो एनडीए आईएनडीआईए गठबंधन से छीनना चाहती हैं, उसमें अगर सेंध लगा दिए तो ये इनकी बड़ी ताकत बन जाएगी, ज माने एनडीए गठबंधन के लिए मुश्किल बढ़ जाएगी और आईएनडीआईए का तो माने सब कुछ छीन जाएगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो ये होने वाला है। देखिए
तो क्या कैसे देख रहे हैं आप प्रशांत किशोर की इस घोषणा को?
प्रशांत किशोर नए ढंग की राजनीति कर रहे हैं बिहार में।
हम्म।
तो ये लोगों को थोड़ा अजूबा लग रहा है कि वो कह रहे हैं कि पांच नाम हम देंगे, उसमें फिर हाँ जनता चुनेगी किसको उम्मीदवार बनाया जाए।
हम्म। आप चुनिए किसको बनाए।
तो ये अमेरिका में इसी तरह चुनाव हो रहा होता है।
हम्म।
वहाँ भी आप देख रहे हैं राष्ट्रपति का चुनाव हो, होने जा रहा है, तो पार्टी के अंदर कोई भी आदमी अपनी उम्मीदवारी पेश कर सकता है।
हम्म।
जैसे आपने देखा हो कि जो बाइडेन थे पहले रिपब्लिकन के कैंडिडेट, मगर फिर वो पिछड़ते गए ट्रंप से, तो फिर कमला हैरिस आ गई उन उनके आगे, और फिर वोटिंग हुई पार्टी के अंदर, उसमें वो जीती, आगे आई।
हम्म। नॉमिनेट हुआ। हम्म। हम्म।
तो जो बाइडेन ने भी उनको कमान सौंप दी कि ठीक है अब मैं विड्रॉ करता हूँ, आप लड़िए चुनाव।
हम्म।
तो वहाँ पार्टी के जो सदस्य हैं वो मिल करके ये तय करते हैं कि कौन हमारा राष्ट्रपति का उम्मीदवार होगा।
बाहर हो गए बिल्कुल।
कोई पार्टी का अध्यक्ष ऊपर से थोप नहीं देता है या दस लोगों की मंडली नहीं नाम तय कर देती है। तो वो बहुत ज़्यादा लोकतांत्रिक तरीका है। वही तरीका प्रशांत किशोर भी अपना रहे हैं कि वो पहले अपने समूह से जो क्लोज सर्किट है उनका, उससे चर्चा करके कुछ नाम तय करेंगे, फिर वो नाम जनता के बीच दिया जाएगा।
हम्म।
अब जनता उसमें से जिसको ए, एक नाम कोई चुन ले, या हो सकता है कि फिर कोई छठा नाम भी जनता की ओर से आ जाए जो उनके समर्थक हैं उनकी ओर से।
हम्म। हम्म।
तो अब वैसे स्थिति में वो क्या करेंगे वो तो वो देखते हैं, मगर एक नए किस्म की राजनीति वो शुरू करने का कोशिश कर रहे हैं यहाँ बिहार में, और इसका स्वागत होना चाहिए।
राजनीति। हम्म। लोगों को आदत नहीं है ऐसी राजनीति की।
नहीं है तो एक नया टेस्ट मिलेगा लोगों को, और देखना होगा कि जनता कितना स्वीकार करती है।
<laughs> हम्म।
नई राजनीति तो कोशिश कर रहे हैं, वो शैली नहीं है उनकी, मगर कितना वोटर उसको एक्सेप्ट करता है ये देखने वाली बात होगी।
हम्म। अगर कैंडिडेट देते हैं तो उनके लिए कैसी चुनौती होगी और दूसरी पार्टियों के लिए कितनी चुनौती होगी?
इसका, इसकी परीक्षा होगी कि जो वो दावा कर रहे हैं कि हम सरकार बनाएंगे और बिहार का नक्शा बदलेंगे, तो वो कितना दम है उनके दावे में और जनता कितना उनको विकल्प के रूप में देख रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसलिए उन्होंने दो महत्वपूर्ण क्षेत्र चुने हैं, एक बेलागंज, एक इमामगंज।
हम्म। हम्म।
जो बेलागंज सुरेंद्र यादव का क्षेत्र रहा है, वहाँ से चर्चा है कि उनके भाई या बेटा कोई लड़ेगा।
हम्म, बेटा के ज़्यादा ज़्यादा चर्चा है।
इमामगंज जीतन राम मांझी का है, वहाँ से भी उनके बेटे या बहू के किसी के लड़ने की चर्चा हो रही है।
जीतन राम मांझी। हम्म। बहुत। हम्म।
तो वहाँ दोनों वीआईपी सीटें हैं और वहाँ से अगर ये उम्मीदवार खड़ा करते हैं तो चुनाव बड़ा दिलचस्प और रोचक हो जाएगा और मुकाबला भी सघन होगा वहाँ।
हम्म। जैसे रवि रंजन जी ने कहा कि रामगढ़ क्योंकि बक्सर का क्षेत्र है और वो भी बक्सर के ही हैं, तो क्या वहाँ पर भी कैंडिडेट दे सकते हैं?
वहाँ अभी तक तो उन्होंने घोषणा नहीं किया, अभी तो दो ही जगह की उन्होंने बात कही है कि दो जगह हम देंगे उम्मीदवार।
हम्म, हम्म।
तो इसे जो वहाँ के की पार्टियाँ हैं और जो मानती हैं कि ये हमारा निश्चित सीट है, उनमें खलबली है, चिंता है, परेशानी है।
हम्म, हम्म, हम्म।
अब उसमें कितना सपोर्ट हो पाता है प्रशांत किशोर को, लोग कितना एक्सेप्ट करते हैं, ये तो चुनाव होगा तब पता चलेगा।
तब मतलब कि अगर कैंडिडेट देते हैं, रिजल्ट आएगा तो वो आगामी विधानसभा से पहले प्रशांत किशोर की तस्वीर सब कुछ साफ कर देगा।
संकेत होगा, उसका संकेत होगा कि इनका भविष्य क्या होने वाला है।
हम्म। क्या होने वाला है, बिल्कुल।
ये भविष्य तय हो जाएगा। ये उपचुनाव की दो सीटें उनके आगामी भविष्य को तय कर देंगी।
हम्म। बिल्कुल। तो प्रशांत किशोर की तो चर्चा हो गई और अब, अब बिहार में पेपर लीक की भी चर्चा होनी चाहिए। जिस तरीके से बिहार में प्रतियोगी परीक्षाएं होती हैं और पेपर लीक आमतौर पर देखने को मिल ही जाता है। आपको मालूम होगा कि बिहार में इसके पहले सिपाही बहाली की परीक्षा हुई थी, लगभग बाईस हज़ार से अधिक पदों के लिए पहली बार जो परीक्षा हुई थी वो पेपर लीक कर गया था। और उस दौरान जो चेयरमैन थे केंद्रीय चयन पार्षद के, वो पूर्व डीजीपी एस के सिंघल थे। लेकिन अब एस के सिंघल पेपर लीक के बाद हटा दिए गए हैं। ईओयू ने इसकी छानबीन की और छानबीन के बाद चार्जशीट भी दायर की है। लेकिन एस के सिंघल को लेकर जो ईओयू की तरफ से अपडेट आया है वो क्या है? क्या सचमुच बहुत बड़े फंसते तो नहीं जा रहे हैं?
गंभीर मामला है और वो फंस तो गए ही हैं, अब उनको निकलना है।
हम्म। हम्म।
वो निकल पाएंगे कि नहीं ये तो अब बाद में पता चलेगा, मगर उन पर संदेह की सुई घूम रही है।
हम्म।
यू ई ओ यू जो जांच कर रही है इस मामले की, उसने एक क्वेश्चनायर उनको भेजा था जिसका जवाब मांगा था, तो उन्होंने जो जवाब दिया वो संतोषजनक नहीं पाया गया।
हम्म।
तो फिर दोबारा दोबारा उनको एक प्रश्नावली भेजी गई है और उसका जवाब उनको देना है। वो जो पेपर लीक जो हुआ उसमें प्रिंटिंग प्रेस की भूमिका संदिग्ध पाई गई है और इन्होंने अपनी पहल पर एक ऐसे प्रिंटिंग प्रेस को छपाई का ऑर्डर दिया था प्रश्न पत्र जो एग्जिस्ट ही नहीं करती थी कंपनी, और वो सिर्फ नाम की कंपनी थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक रूम में वो एक बोर्ड लगा के अपना चलाता था दुकान, और उसने इनसे ठेका लिया और उसने किसी दूसरी कंपनी से छपवाया।
हम्म।
जो कंपनी बिहार सरकार में ब्लैक लिस्टेड है।
हम्म।
तो ये घपला इनके द्वारा इनके स्तर से हुआ और ये पहले से संदिग्ध रहे हैं एस के सिंघल।
हम्म। हम्म।
जब ये डीजीपी थे उस समय भी कोई मामला आया था तो पत्रकारों ने नीतीश जी से पूछा था कि क्या उन पर कार्रवाई होगी, तो नीतीश जी ने मुस्कुराते हुए कहा कि देखिए रहे हैं उनका कितना दिन बचा है।
एक एक ठग हाईकोर्ट का चीफ जस्टिस बनकर उन
हाँ सही, बिल्कुल बिल्कुल। तो कैसे चीफ जस्टिस बन के और फ़ोन किया उनको और उन्होंने उसमें मदद भी की, गलत तरीके से मदद की उसमें बचाने के लिए, उसमें वो फंस गए।
हम्म। एक एसपी को बचाने के लिए। हम्म।
तो उसी पर पूछा गया था कि क्या उन पर कार्रवाई होगी, तो मुस्कुराते उन्होंने कहा अब कितना ही दिन उनके बचे हुए हैं, माने उस समय वो रिटायर होने वाले थे, तो उनको बरी कर दिया।
हम्म। रिटायर हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो नीतीश कुमार के बहुत प्रिय अफसर रहे हैं, वो
हम्म। और रिटायरमेंट के एक महीने बाद ही सीएसबीसी के चेयरमैन बना दिए गए।
बना दिए गए।
हम्म।
तो नीतीश कुमार जो कहते हैं कि न बचाते हैं न फंसाते हैं, तो ऐसे अफसर उनके करीब कैसे हो जाते हैं जिनकी भूमिका संदिग्ध हो ऐसे कामों में, और उनको वो बड़ी जिम्मेवारी दे देते हैं।
हम्म।
तो ये मामला ये है और उसमें वो फंसते हुए दिख रहे हैं, अभी तक तो दिख रहे हैं।
बिल्कुल, तो बड़ी कार्रवाई भी हो सकती है अगर ज़्यादा और गंभीर मामला हुआ और उनके खिलाफ अगर अधिक पुख्ता सबूत मिले तो। अब बताएं कि उस सिपाही भर्ती परीक्षा का दोबारा से एग्ज़ाम इसी महीने हुआ है, अभी चल ही रहा है और अभी तक तो पेपर लीक का कोई भी मुद्दा इस परीक्षा में देखने को नहीं मिला है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ बिहार की सियासत और उसको लेकर जो अपडेट थे वो हम आप तक पहुंचा रहे थे। बने रहिएगा हमारे साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।